सो हेलो बच्चों, ये वीडियो है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो उत्तराखंड में एडमिशन लेना चाहते हैं, उत्तराखंड के मेडिकल कॉलेजेस में अपना एडमिशन चाहते हैं और वो नेक्स्ट टू उत्तराखंड वाले स्टेट में हो सकते हैं, लाइक यूपी, हरियाणा या Delhi या आसपास के स्टेट के या फिर दूर दराज के। यहाँ पे अगर अच्छे मार्क्स वाले स्टूडेंट उत्तराखंड का रुख करते हैं तो उनके माइंड में दो कॉलेजेस होते हैं। ऑल्दो फीस यहाँ की महंगी है, बट फिर भी दो कॉलेजेस यहाँ पे आ, उनके नाम में आता है, उनके दिमाग में, और वो है government MedicalCollege Doon, GDMC, government Doon MedicalCollege कहते हैं, और एक है GMC Haldwani, government MedicalCollege Haldwani. दोनों कॉलेजेस में एक तरह से आज की डेट में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कौन सा चूज करें, which one is better. Doon MedicalCollege को बोला जाता है कि ये कैपिटल में है, उत्तराखंड में है। जी और GMC Haldwani के बारे में बोला जाता है कि ये पुराना कॉलेज है, रैंकिंग इसकी बेटर है, तो थोड़ा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट के मैसेज आते हैं कि सर कौन सा चूज किया जाए, विच वन इज बेटर. तो कॉलेज चूज करते टाइम बेटर क्या हो, इसके लिए थोड़ा सा you know आपको रिसर्च करने की जरूरत पड़ती है। और अगर ये रिसर्च कहीं आपने उन कॉलेज के स्टूडेंट के साथ किया तो कभी भी आप कंक्लूड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कॉलेज में बच्चा जिस कॉलेज में पढ़ता है उसी को बेस्ट मानता है। और हाँ, एक कॉलेज मैंने छोड़ दिया, वो है श्रीनगर MedicalCollege का। तो श्रीनगर MedicalCollege का भी काफ़ी डिमांड होता है और ये वीर चंद सिंह गढ़वाली MedicalCollege है। आ, तो यहाँ का भी स्टूडेंट आप अगर किसी से बात करो तो वो बोलेगा कि मेरा कॉलेज बढ़िया है। दून के स्टूडेंट से बात करो वो बोलेगा मेरा कॉलेज बढ़िया है। Haldwani के बच्चों से बात करो तो कहेंगे मेरा कॉलेज बढ़िया है। तो ऐसे केसेस में आप कंफ्यूज रहते हो। लास्ट ईयर मैंने भी, बट फिर भी दून और Haldwani को अपर रैंक बोला जाता है as per the you know trend भी बताता है कि ट्रेंड जो बच्चे चूज करते हैं कॉलेज को उसके बेसिस पे भी आप उसको अपर हैंड कह सकते हो। इस पे मैंने दो तीन वीडियो बनाए हैं, मैं उन दो तीन वीडियो का लिंक दे दूंगा, जिसमें मैंने एक वीडियो मध्य प्रदेश के साथ बनाया उत्तराखंड के सारे कॉलेजेस का, जो अभी बहुत पुराना नहीं है, और एक वीडियो यहाँ के कॉलेजेस का बनाया था जिसमें उनके कट ऑफ एनालिसिस और सीट्स वगैरह सब बारे सबके बारे में बताया है। तो उन दोनों का लिंक दे दूंगा, आप दोनों देख लेना, आपको काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगी और पूरा उत्तराखंड की क्लैरिटी आ जाएगी। पर्सनली मुझे लगता है कि कॉलेज कौन सा बढ़िया है कौन सा नहीं, ये डिसाइड करने के लिए आपको कुछ पैरामीटर्स पे देखना चाहिए। सबसे पहला पैरामीटर तो मैं मानूंगा कि उस कॉलेज में सबसे पहला, मैं तो उसकी हिस्ट्री में नहीं जाता हूँ, मैं उसके टीचर्स पे नहीं जाता हूँ, मैं उसके you know किसी चीज़ पे नहीं जाता हूँ, मैं सिर्फ एक चीज़ पे जाता हूँ कि वहाँ पे जो आपका पीयर ग्रुप है, जो स्टूडेंट्स हैं, वो उनकी रैंकिंग क्या है, किस लेवल का बच्चा उस कॉलेज को चूज कर रहा है। क्योंकि अगर बच्चा अच्छा जाएगा तो सब कुछ सही हो जाएगा, गवर्नमेंट को अच्छा टीचर्स भी देना पड़ेंगे, और इंफ्रास्ट्रक्चर भी ग्रेजुअली गवर्नमेंट इस, इस मजबूत करेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर तो मोर और लेस ऑलमोस्ट सारे कॉलेज का ठीक ही हो जाता है, स्टेट के पास पैसे होते हैं इनको कॉलेज को देने के लिए, और आजकल मीडिया इतनी जागरूक है कि वो स्टेट से ही पैसे प्रेशर डाल डाल के निकलवा लेती है। तो सबसे बड़े पहले आपको देखना होगा किस कॉलेज की ऑल इंडिया रैंकिंग ज़्यादा जा रही है as per the student selection. जो बच्चा मान लो मुझे अगर एडमिशन लेना है और मेरी रैंकिंग है सपोज करो टेन थाउजेंड, तो मैंने अगर लिया है दून में और पंद्रह हजार वाला बच्चा Haldwani में ले रहा है, दस हजार पे दून बंद हो गया, पंद्रह हजार पे Haldwani बंद होगा, तो मैं दून को बेस्ट मानूंगा उस केस में, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वही एक माहौल क्रिएट करते हैं, उन्हीं से आपका जो लेवल ऑफ स्टडी है वो अप होता है। That is the only difference. Private MedicalCollege में आप देख सकते हो ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, कई कई गवर्नमेंट MedicalCollege में उतना बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता, हॉस्टल बहुत बढ़िया होता है, सब कुछ अच्छा होता है, बट जो ग्रुप होता है, ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, वो, वो मेरिटोरियस स्टूडेंट जो टॉप लेयर के होते हैं वो वहाँ नहीं होते। टॉप लेयर का स्टूडेंट जो you know M A M C में होगा वो दून में नहीं होगा। तो उस लिहाज से एक, एक पैरामीटर ये आपका चेक करने का हो सकता है। तो विगत लास्ट ईयर तो दून उसमें बाजी मारा है, बट उससे पहले नेक टू नेक होता था Haldwani और दून। आ, पिछले कुछ सालों से दून बाहर के लोगों का ज़्यादा फेवरेट बन रहा है, क्योंकि बाहर से जो स्टूडेंट आ रहे हैं Dehradun उत्तराखंड में, उन्हें दून लगता है ज़्यादा क्लोज है, you know connected with airport, connected with Delhi so easily. हालांकि Haldwani भी कनेक्टेड है, बट Dehradun का कनेक्शन ज़्यादा आसान है, और अभी एक हाईवे बन रहा है जो केवल टू our thirty minutes में यहाँ पहुँचा देगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक, तो और वेल कनेक्टेड हो जाएगा ये। तो एक चार में ये है। दोनों कॉलेजेस के और डिटेल की बात करें तो Haldwani में सीटें कम है एंड, uh, सिर्फ वन ट्वेंटी फाइव सीट्स हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा you know आप कह सकते हो स्टूडेंट टीचर रेशियो बेटर है, तो इस मामले में बेटर है ये। दून में वन सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे थोड़ा सा वो उस मामले में बेटर नहीं है। Haldwani एक स्टैब्लिश्ड कैंपस है, पुराना कैंपस है, टू थाउजेंड फोर से तो कॉलेज चल रहा है, नाइनटीन नाइंटी सेवन से हॉस्पिटल चल रहा है, तो ये एक पुराना स्टैब्लिश्ड कैंपस है और उत्तराखंड का सबसे पहला MedicalCollege है। उस लिहाज से दून, आ, Haldwani को ज़्यादा रेटिंग मिलनी चाहिए और इसी बेसिस पे लोग बोलते भी हैं कि Haldwani बेटर है। इन स्टेट बता रहा हूँ मैं आपको, अंदर की स्टेट के अंदर की बात बता रहा हूँ, जो बाहर वाले स्टूडेंट अगर इसको देख रहे हो तो। उसके बाद जो ओपीडी का मामला हो तो ओपीडी के लिए मैं आपको लिंक दे दूंगा, सब कुछ वेबसाइट पे है, मैंने भी कई जगह से लिंक से उसको उठाए हैं, मैंने एक विकिपीडिया से उठाया है और मैंने दून MedicalCollege के वेबसाइट से उठाया है कि यहाँ पे डेली लगभग नाइन, टू थाउजेंड नाइनटीन में two thousand sixty eight OPD patient रोज आते थे, मतलब दो हज़ार से ज़्यादा हर दिन पेशेंट आ रहे हैं दिखाने, तो एक ह्यूज गैदरिंग है यहाँ पे हॉस्पिटल में। पूरे साल sixty two thousand fifty patient आए थे। कैजुअल्टी हर दिन एक सौ सात रिपोर्ट की जाती है, कैजुअल्टी पेशेंट जो एक्सीडेंट वगैरह या कुछ चोट वोट लगने वाले, तो एक सौ सात होते हैं यहाँ पे। बेड की ऑक्यूपेंसी लगभग हंड्रेड परसेंट है और यहाँ पे आपको सीट्स भी यहाँ पे करीब पीजी की सीट्स हैं यहाँ पे, मैं आपको बता देता हूँ। Haldwani में तो पीजी की सीट्स हैं सिक्सटी फाइव और दून में पीजी की सीट्स मेरे सामने अभी हाँ दिख गया, मैं बता देता हूँ। थर्टी वन सीट्स हैं तो पीजी की सीट्स के मामले में दून कम है। चारों का मैं उत्तराखंड के चारों MedicalCollege का मैं आपको वेबसाइट एड्रेस दे दूंगा, वैसे आप ढूंढ भी सकते हो। तो medical education dot U K dot G O V dot in पे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इन सारे कॉलेजेस की। बट ये उत्तराखंड है, यहाँ पे कुछ भी अपडेट नहीं है, आपको पुराना डेटा मिल सकता है और फीस वूस भी पुरानी मिल सकती है। तो वहाँ से आप प्लीज़ ज़्यादा रिलाई मत करिएगा। हर साल जो काउंसलिंग की बुकलेट आती है, काउंसलिंग की जो वेबसाइट होती है, उसके थ्रू आप रिलाई करिएगा। तो जब काउंसलिंग स्टार्ट होगा, उत्तराखंड स्टेट काउंसलिंग स्टार्ट होगा, तो मैं डिटेल यहाँ का फिर एक बार एक वीडियो बना दूंगा एकदम लेटेस्ट अपडेट के साथ। दून का बजट लगभग 2018-19 में 32-35 करोड़ था। इससे हालांकि कोई खास आपको मतलब नहीं होना चाहिए। लगभग दोनों जगह पे 500-600 बेड्स हैं। कोई वेबसाइट क्लेम करता है 520, कोई 550, कोई 600, तो उस मामले में लगभग दोनों सेम है। अब आ जाते हैं स्टेट का बच्चा कहाँ पे एडमिशन ज़्यादा प्रेफर करता है। स्टेट का बच्चा ज़्यादातर पर्सनली बताऊँ तो वो अपने डिस्टेंस को प्रेफर करता है। अगर वो दून रीजन में है, गढ़वाल रीजन में है तो दून कॉलेज ले लेता है, और वो कुमाऊं रीजन में है तो Haldwani कॉलेज ले लेता है। ज़्यादातर, ये सभी नहीं, सभी केसेस नहीं है, बिल्कुल भी सभी केसेस नहीं है। तो कोई भी चीज़ मैं बोल रहा हूँ उसको जनरलाइज नहीं कर सकते हैं, because मैं हो सकता है जो बोल रहा हूँ बिल्कुल उल्टा हो एक स्टूडेंट के लिए जो सुन रहा हो। तो ये मैं एक स्पेसिफिक नहीं कोई कर सकता, क्योंकि स्पेसिफिक रैंकिंग होती ही नहीं है। There is no ranking at all कि ये इसकी रैंकिंग है, ये क्वेस्ट रैंकिंग है, ये एन I R F की रैंकिंग है, यहाँ पे कोई रैंकिंग नहीं होता। तो इसलिए ये मैं आपको पर्सनल बेसिस पे, स्टूडेंट के बेसिस पे बता सकता हूँ। ऑल इंडिया में दून को ज़्यादा, जून दून का कट ऑफ ऊपर गया है, Haldwani का कट ऑफ नीचे गया है। स्टेट लेवल में Haldwani का कट ऑफ ऊपर जाता है, दून का नीचे जाता है, हालांकि अब क्लोज आ गया है। तो ये एक क्राइटेरिया है। इस्टेब्लिशमेंट Haldwani का पुराना है, दून का तो बहुत ज़्यादा नया है, 2016 से स्टार्ट हुआ है। लास्ट ईयर एक बैच निकला, इस साल दूसरा बैच निकलेगा। तो Haldwani में पुराना है, कम सीटें हैं तो ज़्यादा you know वहाँ पे आपको एक सक, एक कह सकते हो कि वहाँ पे एक्सपोजर ज़्यादा है, पीजी सीट ज़्यादा है, यानी नंबर ऑफ स्पेशलाइजेशन वहाँ पे ज़्यादा है। यहाँ पे 31 है, यहाँ स्पेशलाइजेशन कम है। यहाँ का कैंपस नए एक 12 एकड़ के कैंपस में शिफ्ट होने वाला है, दो जगह चल रहा है, हॉस्पिटल कहीं और है, कॉलेज कहीं और है, तो थोड़ा सा दून में दिक्कत है। दून में हॉस्टल उस्टल की भी दिक्कत थी जो अब धीरे धीरे शांत हो रही है। पर्सनली मुझे अगर रिफ़र करना हो, मैं अगर Dehradun में रह रहा हूँ तो मैं दून कॉलेज ही लूँगा, पर्सनली मैं बता रहा हूँ। मुझे अगर लेना हो तो I would I would prefer to Doon college rather Haldwani. अगर मैं Haldwani के पास रहूँगा तो I would prefer prefer Haldwani, और अगर कहीं पहाड़ पे रहूँगा इक्वल डिस्टेंस है तो I will prefer Haldwani. ये मेरा आपको अपना प्रेफरेंस बता दिया, जिससे कि आपको ये ना लगे कि मैं बायस्ड ओपिनियन दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, गवर्नमेंट का है तो ओपिनियन बायस डी बायस नहीं होना चाहिए। सबके मैं ईमेल आईडी आपको दे देता हूँ। वीरचंद सिंह गढ़वाली MedicalCollege का ईमेल आईडी है V C S G Srinagar dot com dot O R G और Haldwani का है G M C H L D H L D short form है Haldwani का dot com G D M C Doon का है G D M C U K dot com और Soban Singh Jeena government institute of medical science and research Almora का है S S J G I M S R Almora dot O R G ये वहाँ का है। तो इट वॉज ऑल अबाउट. इसके बाद मैं इसमें दो वीडियो ऐड कर दूंगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर कोई इन्फॉर्मेशन गलत हो गया है बाई मिस्टेक तो आप इसको करेक्ट कर दीजिएगा, और आपको और कुछ चाहिए तो कमेंट करके बताइए, उसके बारे में भी बात करेंगे। So thank you very much, bye bye.